अगर आप affiliate marketing करते हो या फिर network marketing कर रहा है और दो problem से जूज रहा हैं सबसे पहला कि अगर आपने अज़़ा अफिलेटर या networker invest किया है तो जब तक आप काम नहीं करोगे उसका return सबको नहीं मिलता है सेकेंड चीज अगर आपने अच्छा team बना लिया और टीम आपका वग नहीं कर रहा है तो भी आपको profit नहीं हो रहा है तो इन दोनों condition में वीडियो आपके लिए complete आप इस वीडियो को देखेगा क्योंकि ये जो वीडियो है ये इसमें affiliate marketing, network marketing, crypto currency सारे industry को एक साथ मर्ज करके बहुत unique concept बनाया गया है जो कि पिछले एक साल से काम कर रहा है मैं बात करूँ पिछले 25 December को मैंने पिछले साथ 25 December को ID generate किया था मैं वहाँ पर invest किया था कुछ 12,000 रुपए जिसकी value आज 35,000 रुपए है बीना कोई काम करे मतलब कि आप सोच लीजे काफी अच्छा profit आपको होगा तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखेगा हलो डियर मेरा गाम अरुन साह हूँ है मैं रापोर 36 गर से बिलाओं करता हूँ और मैं अपने profession की बात करूँ तो मैं पिछले देर साल से cryptocurrency के field पर work around successfully और more than 20 lakh plus का revenue मैंने generate किया उसके साथ साथ मैं organic lead generation expert भी हूँ मैं लोगों को training भी provide करता हूँ और ये भी सिखाता हूँ कि कैसे आप अपने business को digitally grow करोगे जैसे मैं अपनी बात करूँ तो मैं international level पर 10 countries को deal करता हूँ वो भी digitally और इंडिया के हर एक state में लोग मेरे साथ work कर रहे है तो अगर आप भी सिखना चाहते हैं तो हमसे connect हो सकते हो इस वीडियो को last तक जरूर देखना जिससे कि आपको maximum benefit हो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा हम लोग मीधर project के बारे में बात करने वाले मीधर project जिसमें mcoin है अब यह है किया इसके बारे मैं थोड़ा सा समझते हैं सबसे पहले इसके कुछ खासियत मैं आपको बताना चाहूँगा ध्यान से समझेगा है जो mcoin projector है इसमें मैं बताओ तो इस खुद की blockchain लेके आया है उसके बाद मैं बात करूँ यहाँ पर TPS का है तो TPS मतलब transaction per second जो है आपके Binance के blockchain, Ethereum के blockchain, Tron के blockchain से भी बहुत हाई है जैसे मैं बताओ तो Ethereum की per second transaction मतलब की TPS 11 है वही मैं बात करूँ आपके Binance का तो 119 है जो की TPS है उसके बाद मैं बात करूँ आपके Mcoin का तो 258,000 TPS है अब आप सोच लीजे कितना fast transaction होगा one single second में 258,000 transaction complete हो सकता है मतलब की transaction charges बहुत कम लगेंगे मतलब transaction charges बहुत कम लगेंगे तो आने वाले time में बड़े बड़े project को इसमें लेके आया जाएगा तो बहुत अच्छा growth होने वाला है अब मैं बात करूँगा इसके management team का तो सबसे पहले मोहमत खारास हो है जो की इसके founder है उसके बाद Dennis से हो है जो की इसके director है हमारे इंडिया से किरन आरिया सर है जो की इस project को lead कर रहा है और हमारे इंडिया में बहुत अच्छे तरीके से काम चल रहा है अब यहाँ पर earning कैसे होता है किस तरीके से system है इसके बारे में हम समझने वाले है मैं आपको सारा information अपने mobile का screen पे दिखाऊँगा तो चलिए हम अपने mobile के screen पे चल करके step by step earning का scenario समझ रहे है लास तक देखेगा जिससे के आपको सारी चीजसे समझ में आ जाए अब हम आ गए अपने mobile के screen पर और step by step चीजों को समझेंगे सबसे पहले मैं बात करो product and project के बारे में तो यहाँ पर volume X leverage trading मतलब कि क्या है यहाँ पर crypto and forex का trading आपको दिया जाता है उसके बाद मैं बात करूँ M coin का stacking तो यहाँ पी क्या होता है डेर गुना से दो गुना value का stacking आपको मिलता है मतलब कि जितना आपने invest किया है amount उसके डेर से दो गुने value का आपको M coin stacking में मिल जाता है उसके बाद मैं बात करूँ आपकी meter pro का तो इसमें क्या होता है profit sharing up to 2.5% per week होता है अब चलिए मैं बात करूँ especially यहाँ पर education package category का तो सबसे पहले मैं बात करूँगा branch package का जिसमें $30 है ध्यान से समझेगा यहाँ पर यहाँ $30 से आप start कर सकते हो तो होता गया यहाँ पर जब आप $30 invest करोगे तो आपको $45 का MCAS coin आपके wallet में मिल जाता है जो कि 365 दिन तक daily basis में आपके पास आते रहता है daily आपके पास 365 दिन तक आते रहता है तो यह होता है आपका branch package जिसमें $30 होता है उसके बाद मैं next वाले package की बात करूँ तो यहाँ पर आप देखिएगा बागी जो 3 packages है इसमें क्या होता है यहाँ पर stacking के जो time period होता है वो 730 दिन का होता है यहाँ पर 365 दिन का होता है लेकिन यहाँ पर मैं बात करूँ तीनों पर 730 दिन तक stacking होता है तो यहाँ पर किस तरीके से आपको commission मिलता है इसमें 900 है premium है जिसमें 2700 है और ultimate है जिसमें 5400 है उसके बाद मैं बात करूँ platinum package की तो platinum package की मैं बात करूँ तो professional में मैं बात करूँ 10800 है और meter pro में मैं बात करूँ तो 27000 है अब होता क्या धियान से समझेगा जब यहाँ पर 3700 डॉलर से आगे निकल जाते हो packages में तो आपको 2X मतलब कि इस दिन तक daily basis में आपको मिलता है हम बात करते हैं mcoin affiliate income का तो यहाँ पर किस तरीके से income आपको मिलता है सबसे पहला introduction bonus आपको मिलता है second advisory income मिलता है third residual bonus मिलता है उसके बाद मैं बात करूँ team building bonus मिलता है fifth income मात करूँ team matching bonus मिलता है और छटवा है rank reward मिलता है और जो साथवा है वो special offer time to time आपके लिए चलते रहता है जैसे कि अभी एक मेहना पहले Dubai trip का special offer चल रहा था तो चलिए अब मैं आगे बढ़ूँ तो आप लोगों को बताऊंगा यहाँ पर हर कोई start कर सकता है earning कर सकता है मैं project के बारे में थोड़ा सा बताऊँ तो direct affiliate income सबसे पहला आपको मिलता है introduction bonus में मैं बात करूँ अगर आपने 30 dollar से किसी को भी introduce किया है तो उसका 50% मतलब की 15 dollar आपको direct commission मिलेगा पहले वाले में सिर्फ ट्रायल package 30 dollar वाले में आपको 50% commission मिलेगा लेकिन इसके बात की मैं बात करूँ तो इस वाले को छोड़ करके 30 dollar वाले को छोड़ करके आप 90 dollar और इसके अबब की जितने भी आप packages पे जाओगे आपको सिर्फ 10% commission मिलेगा अब आप बोलोगे कि बहुत कम है बट ये बहुत ज़्यादा हो जाएगा आगे step by step समझेगा चलिए मैं आगे चलता हूँ और आपको बताता हूँ step by step सबसे पहले मैं बात करूँगा आपका single line affiliate income का जो की है advisory income जो की fixed time income है जो की सिर्फो one time आपको मिलेगा यहाँ पे देखिए यहाँ पर देखिए trial package नजर आ रहा ना तो इसमें किस तरीके से income मिलेगा ध्यान से समझेगा जब 30 dollar वाले को आप upgrade करवाते हो तो आपके director वाले में 50% का commission मिला level 1 पे उसके बाद level 2 से यहाँ पर देखिए level 9 तक है तो level 2 पे 1 dollar, level 9 पे 1 dollar वाकी यहाँ पर half dollar आपको मिल रहा है कैसे ध्यान से समझेगा suppose that आपके team में 9th level तो कोई भी person आता है A, B, C, D, whatever कितने भी लोग तो आपको हर एक person से second वाले level, third वाले level, fourth, fifth ऐसे करके आपको one time सबसे income आते रहेगा मतलब कि अगर आपके down में 100 लोग आते हैं, 200 लोग, 1000 लोग तो हर एक person से half of dollar आपको मिलेगा third level, fourth ऐसे, fifth में है 8 level तक या फिर 9th level पे है तो आपको सबसे 1-1 dollar मिलेगा मतलब अगर 9th level पे 100 लोग आ जाए गए तो 100 dollar मिलेगा, 1000 लोग आ गए तो 1000 dollar मिलेगा, मतलब आप profit देखे कितना huge profit आपको होगा यहाँ पे मतलब बहुत छोटा amount लग रहा है बट number of people पे game खेला जा रहा है जिससी की बड़ा profit आपको मिलने वाला है अब मैं बात करूँ आपकी यहाँ पर income applicable 90 USDT अब अब के लिए, तो यहाँ पर क्या है जब मैं आगे की packages की बात करूँ तो यहाँ पर आपको किस तरीके से benefit मिलेगा ध्यान से समझेगा, यह है residual income जो कि 730 दिन तक आपको मिलेगा 90 dollar और उसके उपर वालो के लिए ROI to ROI होता है, इसमें किस तरीके से income मिलता है, ध्यान से समझेगा, यहाँ पर 9th level आपको शो किया गया है, तो 9 level पर देख लीजे, आपको commission कितना percent मिला है, मतलब कि अगर आपकी team में कोई भी percent 90 dollar का, 270 dollar का, 450 dollar वाला package upgrade करता है, या whatever कोई भी package upgrade करता है, तो उनको daily basis में जितना M coin जा रहा है उसका percentage आपको मिल रहा है 1%, 1.5%, 2%, 2.5%, 3%, 2.5%, 2%, 1.5% और 1%, मतलब कि daily basis में आपको income होगी, और यह जो income है 730 दिन तक आपको मिलते रहेगा आपके team में हर एक percent से 9th level तक, मतलब सोचिए कितना use profit daily basis में आपको मिलेगा, suppose that आपके team में किसी ने 450 वाला package upgrade कर लिया और उनको daily basis में 5 जॉलर या 10 जॉलर जा रहा है, तो उसका percentage आपको मिलेगा daily basis में, अब मैं बात करूँ आगे थोड़ा एक step, तो यहाँ पर दिखे plus 9th level में मैं बात करूँ जब आप 2700 डॉलर के package को upgrade कर लेते हो, तब आपकी जो income है वो 9th level ने, 18 level तक मिल जाता है फिर, 18 level तक आपको income मिलेगा, मतलब कितना depth level तक आपको income मिलना है, आप सोचिए काफी बड़ा आपको returns यहाँ पर मिलने वाला है अब मैं बात करूँ team building bonus का तो team building bonus में देखीगा 25% distribution according to rank and 4% reward आपको मिलता है 4% reward कैसे मिलता है इसके बारे में भी समझेंगी, ध्यान से समझेगा सबसेर पहले मैं आपको बताऊंगा designation में जो bonus मिल रहा है उसके बारे में तो देखीए, executive, senior, executive, manager senior manager, इस तरीके से rank है और rank के लिए business volume shed किया गया, कि आपको 1500 का business volume देना है, 5000 का business volume तो होता गया, अगर आपने 1500 का business volume दिया, तो 5% commission आपको मिलेगा, मतलब कि अगर आपके team में कोई भी person 90 dollar या उसके उपर वाले package को upgrade करता है, तो उस percent का 5%, उस 90 dollar का 270 dollar का, 450 dollar का 5% आपको commission मिलेगा, आपके team में कोई भी person आजाए, कितने भी लोग आजाए, हर एक person से मिलेगा लेकिन जैसे जैसे आपका rank upgrade होते जाता है, आपका जो percentage है वो बरते जाला जाता है, जैसे कि आप देखिए 5%, 7%, 9%, 11%, 13%, इस तरीके से last 25% तक आपको commission मिलता है crown ambassador में, अब इसके लिए आपको क्या करना होता है, देखिए यहाँ पर आप लोगों को downline structure भी देखना पड़ता है कैसे करना रहता है, जब आपको senior executive बनना है, तो आपके team में 2 executive in different line, ज़रूरी नहीं है आपके direct में हो, लेकिन आपके नीचे 2 executive होना चाहिए, और जब आप manager बनते हो, तो आपके नीचे 2 senior executive और 1 executive in different line उसके बाद मैं बात करूँ, जब आप senior manager बन जाते हो, तो 2 manager आपके पास होना चाहिए और 1 senior executive in different line, तो इस तरीके से आपको पूरा का पूरा इसको manage करके चलना होता है इस तरीके से, अब मैं बात करूँ, rank reward का तो यहाँ पर दिकिए rank reward कैसे मिलता है जैसे जैसे आपने अपना rank upgrade किया, जैसे मैं बात करूँ, पहले executive थे, तो कोई benefit नहीं मिला senior executive बने, तो 200 dollar का benefit आपको मिलेगा, luxurious watch खरीदने के लिए, company के तरफ से जिसको आप cash में convert कर सकते हो जब आप manager बनते हो, तो आपको iPhone के लिए $600 मिलता है, जिससे आप iPhone भी खरीद सकते हो या फिर cash में convert कर सकते हो जब आप senior manager बनते हो, तो $1000 मिलता है, जो कि Macbook खरीदने के लिए होता है, लेकिन अगर आप चाहो तो उसको INR में convert कर सकते हो, इसके बाद आप देख लीजे $1000 है, फिर $4000, फिर $10,000, $25,000 उसके बाद फिर $50,000, फिर $1,50,000, फिर $300,000 मतलब कि आप जैसे जैसे अपने designation को complete करते चाते हो एक benefit आपको यहाँ पर percentage का मिलता है, आपके हर एक नीचे डाउनलेंज से उसके बाद मैं बात करूँ, rank reward भी बहुत awesome level का आपको मिल रहा है मतलब कि काफी benefit आपको हो रहा है यह आपका अलग commission हुआ अब हम बात करेंगे team matching bonus का तो इसमें किस तरीके से income मिलता है ध्यान से समझीगा यहाँ पर आप लोगों को 9th level तक income मिलता है और कैसे मिलता है ध्यान से समझीगा जब आपके team में कोई person आपके designation पर आजाता है तो भी आपको commission मिलता है कैसे, suppose that first वाले level पर अगर कोई person है जो की manager बन गया और आप भी manager हो तो उनको जितना percent जा रहा है daily basis में उसका आपको 5% commission यहाँ पर मिलता है अगर आप senior manager हो second level पर अगर को senior manager को qualify कर लेता है और आपका दोनों का designation सेम है तो आपको 3% का commission मिलेगा सेम इस तरीके साब देख सकते हो जैसे जैसे आपका level होगा 9th level तक यहाँ पर भी आपको commission मिल रहा है यहाँ पर confused नहीं होना है अब आपको मैंने सारी चीज़े clear कर दिया है तो अब आपको सारी चीज़े clear हो गया होगा कि क्या है मिधर का projector और कैसे beneficial है बट फिर भी दो condition आपको बताना चाहूँगा सबसे पहला as a networker अगर आप काम करते हो team build करते हो तो अगर आपने 1-2,000-3,000 का team बना लिया तो daily basis में आपकी income 200-500$ होगा मतलब कि 15-20,000 रुपए daily basis में आपकी income होगी और अगर आपने इस team को और बढ़ा किया एम कोईन की value 6 रुपए था जब मैंने इन्वेस्टी किया था 12,000 और मेरा जो investment capital था उसकी value 35,000 से भी उपर हो चुका है बिना कुछ खाम किये तो बहुत unique concept है wait मत करिये जितना जल्दी हो सके start करिये और हमारी इस community का part बनिये इस्टे बास सब्सारी चीजों को सीखेंगे करने माले हैं बहुत मज़ा आएगा तो जितना जल्दी हो सके start करिये हमारे साथ टेक के अडियर